नमस्कार, मैं मनीष स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जिस तरीके से जीडीसी की वैकेंसी निकल रही है और सभी जोनल रेलवे को ऐसा निर्देश दिया गया है कि सितंबर तक जितने भी आपके जीडीसी के हैं वो एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिए जाएं, तो इससे ये पता चलता है कि आपका जो सितंबर के बाद का महीना है वो आपके जीडीसी के बाद की जो वैकेंसी है ओपन मार्केट की, वो आने की संभावनाएं हैं। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो लेटर में एम्फेसिस दिया गया है, जोर दिया गया है कि आपको जीडीसी की वैकेंसी कब तक फाइनल कर लेनी है। यहाँ पे देखिएगा चौदह सात दो हज़ार तेईस का जो लेटर है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा, देखिएगा subject general departmental competitive exam GDC for filling up 25 percent जो वैकेंसी होती है वो जीडीसी के थ्रू फिल होती है। और इसमें सिलेबस भी दे रखा है कि कौन, अगर आप जेई बनना चाहते हैं, एलपी टेक्नीशियन बनना चाहते हैं तो क्या सिलेबस है, दो एग्ज़ाम देना पड़ेगा या सिंगल एग्ज़ाम में आपका हो जाएगा काम। तो ये तमाम चीज़ें इसमें दे रखी है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि इसी तरह के अपडेट आपको रेलवे से संबंधित, रेलवे के वैकेंसी से संबंधित आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। देखिएगा यहाँ पे 12 पेज का जो है वो टोटल आपको ये वाला लेटर आपको दिख जाएगा। ये मैं टेलीग्राम पे भी सेंड कर दिया हूँ, तो वहाँ से जाके चेक कर लीजिएगा। सिलेबस क्या है और कौन-कौन से एलिजिबल है वो भी इसमें दे रखा है, और ट्रेन मैनेजर का दे रखा है आपके, यानी कि गुड्स गार्ड का दे रखा है, और एलपी टेक्नीशियन का दे रखा है, और आपके एक और जेई का दे रखा है कि सिलेबस क्या होगा। आज हम बात करने वाले हैं चक्षु प्रकाशन की तरफ से निकलने वाले आरपीएफ और आरपीएसएफ के लिए बेस्ट बुक। आप देख सकते हैं कि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो आपको यहाँ पे एक मॉक टेस्ट के तरीके से मिल जाते हैं, और प्लस प्रैक्टिस सेट के तौर पे आपको यहाँ पे 20 प्रैक्टिस सेट प्लस मिल जाते हैं। तो टोटल आप देख सकते हैं तकरीबन 25 आपको यहाँ पे प्रैक्टिस सेट मिल जाते हैं। इस तरीके से इसका फॉन्ट दिखेगा आप इसको अगर परचेज करते हैं तो। और यहाँ पे उत्तरमाला भी आपको मिल जाता है एबीसीडी के फॉर्म में, प्लस इसका व्याख्या सहित भी उत्तर मिलता है विथ टिप्स एंड ट्रिक्स। इसके स्टडी गाइड भी आती है यहाँ पे आरपीएफ आरपीएसएफ के लिए। तो स्टडी गाइड खरीदते हैं तो डिटेल इसमें सिलेबस जो है वो कवर किया गया है और एक एक टॉपिक को अच्छे से इलेबोरेट करके समझा के क्वेश्चन यहाँ पे पुटअप किया गया है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है और नियर बाई स्टोर है, वहाँ से भी आप जाके इन दोनों बुक को परचेज कर सकते हैं। चूंकि इसमें एक ही एग्जाम होता है, एक ही एग्जाम के थ्रू आपका क्लियर हो जाएगा, लेकिन ज़्यादा कैंडिडेट होने की वजह से कभी-कभी ऐसा इसमें लिखा गया है कि दो एग्जाम भी हो सकते हैं, लेकिन जनरली होता नहीं है, हो सकते हैं इसलिए लिख देता है ताकि भविष्य में अगर हो तो आप लोग हल्ला ना करें, इसलिए इसमें दो एग्जाम की आ, मतलब पीटी और मेंस की बात की जा रही है, लेकिन होता एक ही है और आ, ये होगा भी एक ही। यहाँ पे देखिएगा जो मैं सितंबर की बात कर, सितंबर की बात कर रहा था और अक्टूबर में आपके जो एग्ज़ाम होंगे, सॉरी नोटिफिकेशन निकलेंगे वो किसके निकलेंगे, वो आपके जितने भी और भी बच गए ओपन मार्केट की वैकेंसी हो, एनटीपीसी की भी आने की संभावना है, ग्रुप डी की तो 100 परसेंट आएगी ही आएगी, आपके एलपी टेक्नीशियन ये सब तो श्योर ही हैं, आपके जेई की भी वैकेंसी आएगी, तमाम जितने भी वैकेंसी है वो आने वाली है। तो यहाँ पे देखिएगा यहाँ पे आ, आ, देखिएगा द एग्जामिनेशन थर्ड पैराग्राफ मैं आपको दिखा देता हूँ जिससे कि आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि एक्चुअली में कह क्या रहा है। The examination is likely to be held any time after September. Railway should plan their schedule accordingly and and list of eligible candidate should be made available before September end. यानी कि सितंबर के एंड तक जो एलिजिबल कैंडिडेट है उसका लिस्ट निकाल देना है और आपके एग्ज़ाम जो है वो एनी टाइम आफ्टर सितंबर, यानी कि एनी टाइम एक ही दिन में हो जाता है। इसका कोई लेंदी प्रोसेस है नहीं क्योंकि ज़्यादा लोग रहते नहीं, मैक्सिमम हज़ार पाँच सौ ऐसे ही लोग रहते हैं, तो एक शिफ्ट में एक दिन में हो जाता है क्योंकि टीसीएस ही अल्टीमेटली कराती है तो एक शिफ्ट में हो जाता है, तो एक दिन में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो यानी कि सितंबर के मान के चलो कि सितंबर या अक्टूबर के फर्स्ट वीक वगैरह में आपके जीडीसी के एग्ज़ाम हो जाएंगे और उसी के बाद आपके जो है वो ओपन मार्केट की वैकेंसी आना चालू हो जाएगी। तो अभी भी आपके पास काफ़ी समय है, देखिए तैयारी करते रहिए, क्योंकि आएगा वैकेंसी तो ज़्यादा मात्रा में आएगा, सभी सेक्टर में आएगा, तो आपको पता नहीं चलेगा कि टेक्निकल का पढ़े या नॉन टेक पढ़े, किस तरह से प्रिपरेशन करें। तो अभी से पढ़ते रहिए, आपकी वैकेंसी आने ही वाली है। सितंबर तक जब जीडीसी की बात कर रहा है तो ओपन मार्केट की अक्टूबर में आएगी ही आएगी। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आई होगी। नेक्स्ट कोई और वीडियो के साथ मुलाकात करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देगा। तब तक के लिए जय हिंद।